आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बनर्जी। पहले मुख्य समाचार। केंद्र सरकार और किसान संगठनों के बीच अगले दौर की वार्ता आज नईदिल्ली में होगी। मोहम्मद रफीक मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधिपति बने, राज्यपाल ने शपथ दिलाई। मुख्यमंत्री ने कहा, पत्थरबाजी करने और संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वालों को कड़ी सजा देने के लिए बनेगा नया कानून। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल one nation one gas grid योजना के अंतर्गत कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन राष्ट्र को समर्पित करेंगे। और प्रदेश के मौसम में उतार चढ़ाव जारी, आज सुबह कई स्थानों पर हुई हल्की वर्षा, रात का तापमान भी बढ़ा। अब समाचार विस्तार से। केंद्र सरकार और किसान संगठनों के बीच अगले दौर की वार्ता आज नईदिल्ली में होगी। इससे पहले पिछले महीने की तीस तारीख को सरकार और किसान संघों के बीच छठे दौर की वार्ता हुई थी। बैठक के दौरान केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किसान नेताओं को आश्वासन दिया था कि सरकार उनकी समस्याओं का समाधान करने के लिए वचनबद्ध है और दोनों पक्षों को सद्भावनापूर्ण हल के लिए आगे आने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा कि बैठक में चार मुद्दों में से दो पर सहमति हो गई है। श्री तोमर ने कहा कि पहला मुद्दा पर्यावरण से संबंधी अध्यादेश लाने और दूसरा मुद्दा बिजली अधिनियम से संबंधित है। श्री तोमर ने किसान संगठनों को आश्वासन दिया था कि न्यूनतम समर्थन मूल्य और मंडी प्रणाली पहले की तरह जारी रहेगी। न्यूनतम समर्थन मूल्य के बारे में कानून और कृषि उपज के लिए एमएसपी और बाजार मूल्य के बीच अंतर का मुद्दा एक प्रस्तावित समिति को सौंपने की बात हुई थी। कृषि कानूनों को रद्द करने की किसान संगठनों की मांग के बारे में मंत्री ने कहा था कि ये मुद्दा भी एक समिति को सौंपा जा सकता है जो इसकी संवैधानिक वैधता और किसानों के कल्याण में इसे बनाए रखने पर विचार करेगी। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने कल नवनियुक्त मुख्य न्यायाधिपति मोहम्मद रफीक को मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधिपति की शपथ राजभवन में दिलाई। शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन रविवार को सांदीपनि सभागार में किया गया था। इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान मौजूद थे। कार्यक्रम में नेता प्रतिपक्ष, पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह, गृह और विधि विधायी मंत्री डॉ नरोत्तम मिश्रा सहित प्रदेश कैबिनेट के मंत्री, मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के न्यायाधिपतिगण, अधिवक्तागण, विधि विधायी कार्य और अन्य विभागों के वरिष्ठ अधिकारी शामिल थे। मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस ने शपथ विधि कार्यवाही का संचालन किया। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने कल नवनियुक्त मंत्री तुलसीराम सिलावट और गोविंद सिंह राजपूत को मंत्री पद और गोपनीयता की शपथ ग्रहण कराई। मंत्रिमंडल विस्तार शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन राजभवन के सांदीपनि सभागार में हुआ था। इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी उपस्थित थे।
प्रदेश में अब तक दो लाख इकतीस हजार पांच सौ तैंतीस लोग कोरोना संक्रमण को मात दे चुके हैं। पिछले चौबीस घंटों में भी नौ सौ सैंतालीस मरीजों को अस्पताल से छुट्टी मिल गई है। और अधिक जानकारी दे रहे हैं हमारे आकाशवाणी संवाददाता संजीव शर्मा।
राज्य के स्वास्थ्य बुलेटिन के अनुसार कल मध्य प्रदेश में कोरोना संक्रमण के 724 नए मामले सामने आए हैं। इसके फलस्वरूप राज्य में कोविड 19 मामलों की कुल संख्या दो लाख चवालीस हजार छब्बीस हो गई है। इस बीच संक्रमण से पीड़ित चौदह रोगियों की मृत्यु के साथ ही मध्य प्रदेश में कोरोना संक्रमण से मरने वाले लोगों की संख्या बढ़कर तीन हजार छह सौ इकतालीस हो गई है। प्रदेश में अब आठ हजार आठ सौ बावन सक्रिय मामले हैं। दूसरी ओर भोपाल में स्थित कोविड देखभाल केंद्रों को छोड़कर राज्य सरकार ने प्रदेश के अन्य जिलों में स्थापित कोविड देखभाल केंद्र बंद करने का निर्णय लिया है। संयुक्त निदेशक स्वास्थ्य और कोविड 19 देखभाल व्यवस्था की नोडल अधिकारी डॉक्टर वीणा सिन्हा ने बताया कि जिला कोविड देखभाल केंद्रों में बहुत कम मरीजों के पहुंचने के कारण ये केंद्र लगभग खाली हैं। उन्होंने बताया कि वैसे भी जिला मुख्यालयों में कोरोना संक्रमण के उपचार के लिए पहले ही पर्याप्त व्यवस्थाएं हैं।
हरदा जिले के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर किशोर कुमार नागवंशी ने कोविड नाइन्टीन की रोकथाम के लिए चलाए जा रहे जन आंदोलन का समर्थन करते हुए लोगों से कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से बचने के लिए जारी गाइडलाइन का पालन करने की अपील की है।
नागरिक दो गज की दूरी बनाए रखें, मास्क हमेशा पहने और जैसे कि बाहर से आने के बाद साबुन से बार बार हाथ धोना, अपने बाहर से आने के बाद स्वयं गर्म पानी से नहाना, कपड़ों को गर्म पानी से धोना, ये सारी चीजें अगर आप नियमित रूप से करेंगे तो कोविड में बढ़ोतरी नहीं होगी।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएं, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुंह साफ रखें।
ब्रेक के बाद बुलेटिन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि पत्थरबाजी करने वाले उपद्रवियों को कड़ी सजा मिलेगी, इसके लिए कानून बनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री श्री चौहान ने कहा कि पत्थरबाजी करने वाले समाज के दुश्मन हैं। पत्थरबाजी साधारण अपराध नहीं है, इससे किसी की जान भी जा सकती है। पत्थरबाजी भय और आतंक का माहौल बनाती है, इसके लिए कड़ी सजा देने का कानून भी हम ला रहे हैं। श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश में कानून का राज ही रहेगा। सजा के साथ ही ऐसे उपद्रवी लोगों को पीड़ित व्यक्ति को क्षतिपूर्ति भी देनी होगी। उपद्रवी से आर्थिक भरपाई भी करवाई जाएगी, उसकी संपत्ति राजसात की जाएगी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल ग्यारह बजे वर्चुअल माध्यम से कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन राष्ट्र को समर्पित करेंगे। यह आयोजन one nation one gas grid की दिशा में मील का पत्थर है। साढ़े चार सौ किलोमीटर लंबी इस पाइपलाइन का निर्माण गेल INDIA लिमिटेड ने किया है। इसकी परिवहन क्षमता प्रतिदिन बारह million metric ton standard cubic metre है। इस परियोजना पर लगभग तीन हजार करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। ये पाइपलाइन पर्यावरण के अनुकूल और किफायती दाम पर ईंधन की आपूर्ति करेगी और इससे पाइप द्वारा प्राकृतिक गैस पीएनजी को घरों में और परिवहन क्षेत्र में सीएनजी की आपूर्ति सुनिश्चित की जा सकेगी।
अब बात मौसम की। प्रदेश के मौसम में उतार चढ़ाव का दौर जारी है। पिछले कुछ दिनों से जहां कड़ाके की सर्दी पड़ रही थी, वहीं बीते 24 घंटों के दौरान पश्चिमी विक्षोभ के फिर से सक्रिय हो जाने से प्रदेश के कई हिस्सों में बादल छाए रहे और आज सुबह राजधानी भोपाल सहित कई स्थानों पर हल्की बारिश भी हुई। उत्तर से आने वाली बर्फीली हवाओं के रुकने और पश्चिमी विक्षोभ के कारण बादल छाए रहने से प्रदेश के कई संभागों में रात के तापमान में वृद्धि दर्ज की गई। तापमान में बढ़ोतरी होने से लोगों को ठंड से थोड़ी राहत मिली है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज वर्चुअल माध्यम से नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव के उद्घाटन सत्र को संबोधित करेंगे। वे नेशनल एटॉमिक टाइम स्केल और भारतीय निर्देशक द्रव्य राष्ट्र को समर्पित करेंगे। दमोह जिले में केंद्रीय राज्य मंत्री प्रहलाद पटेल ने जल जीवन मिशन के तहत जिला विकास समन्वय और निगरानी समिति की कल आयोजित बैठक में कार्यों का निर्धारित समय में पूरा करने के निर्देश दिए। प्रदेश के खनिज एवं श्रम मंत्री बृजेन्द्र प्रताप सिंह और पन्ना के क्षेत्रीय सांसद बीडी शर्मा ने एनएमडीसी परियोजना के उत्खनन कार्य की अनुमति के बारे में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से चर्चा की है। मुख्यमंत्री ने उत्खनन कार्य की स्वीकृति दिलाने का आश्वासन दिया है। आगरमालवा जिले में भी चार लाख से अधिक कोरोना वैक्सीन डोज रखने के लिए भंडार गृह तैयार किया गया है। जल जीवन मिशन के अंतर्गत कल खंडवा विकास खंड के ग्राम पांझरिया में पेयजल आपूर्ति के लिए नल जल योजना के काम शुरू कर दिए गए। जबलपुर गोंदिया ब्रॉडगेज पर कल गया चेन्नई सुपरफास्ट एक्सप्रेस जबलपुर के मुख्य स्टेशन पर पहुंची। इसके साथ ही मंडला का आदिवासी अंचल गोंदिया रेल मार्ग से जुड़ गया है। शिवपुरी में कल गंभीर अपराधों की विवेचना के संबंध में जिला स्तरीय पुलिस प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया गया और आज निवाड़ी जिले की सभी ग्राम पंचायतों में कुपोषित बच्चों के परिवार को शासन की योजनाओं का लाभ देने के लिए बैठक आयोजित की जाएगी। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्र सरकार और किसान संगठनों के बीच अगले दौर की वार्ता आज नईदिल्ली में होगी। मोहम्मद रफीक मध्यप्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधिपति बने, राज्यपाल ने शपथ दिलाई। मुख्यमंत्री ने कहा पत्थरबाजी करने और संपत्ति को नुकसान पहुंचाने वालों को कड़ी सजा देने के लिए बनेगा नया कानून। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI कल one nation one gas grid योजना के अंतर्गत कोच्चि मंगलुरु प्राकृतिक गैस पाइपलाइन राष्ट्र को समर्पित करेंगे। और प्रदेश के मौसम में उतार चढ़ाव जारी, आज सुबह कई स्थानों पर हुई हल्की वर्षा, रात का तापमान भी बढ़ा। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।